Hello students, O2IS Academy में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, मेरा नाम जोती कौशल है और हम पिछले एक साल के Current Affairs को कवर कर रही हैं, HCS Prelims के लिए आज हमारा इस सीरीज में Overall Day No. 42 है और आज हम जो करने वाले हैं, that is May and June 2022 के ऐसी Diseases जो की News में थी तो इन दो महीनों में जितनी भी ऐसी Diseases हैं जो की News में थी, आज हम कवर करेंगे इसके अलावा हमने पिछले एक साल के Current Affairs को कवर कर लिया है, सिरफ आपके May और June 2022 के Current Affairs रह गए है इसके अंदर भी हमने 3-4 Lectures को कवर कर लिया है, तो आज देखते हैं कि इन मन्स में कौन-कौन सी जो Diseases हैं वो News में थी इससे पहले मैं बता दूँ अगर आपको इस वीडियो की PDF चाहिए तो आप हमारी O2IS Academy की आप को जाकर डाउनलोड कर सकते हैं उसमें आपको HCS Preliums के नाम से एक कोर्स मिल जाएगा, जिसके Content Section में Study Resources के नाम से अलग से एक फोल्डर बना हुआ है इसमें जाके आप Current Affairs की PDF को डाउनलोड कर सकते हैं और उनको रिवाइस कर सकते हैं इसके अलावा जो भी बच्चे आने वाले HCS Exams की Preparation करना चाहते हैं तो उनके लिए भी हमने Foundation Course को Launch किया है तो इस Foundation Course के अंदर आपको अलग-लग Subjects भी मिल जाएंगे, इसके अलावा आपको State Specific GK का Material भी मिल जाएगा इसके अलावा आपको यहाँ पे Tech Series भी मिल जाएगी, आप जाकर इसको Explore कर सकते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं Monkey Pox Virus के बारे में, जो कि बहुत ज़ादा News में था तो United Kingdom के अंदर Monkey Pox का जो Virus है, उसका एक Case मिला है और यह माना जा रहा है क्योंकि वो जो Person है वो Nigeria से टैवल किया था इस वज़े से जो Monkey Pox Virus है वो एक जगा से दूसरी कंट्री में भी आ गया है तो अगर मैं Monkey Pox Virus के बारे में बात करूँ तो यह एक ऐसा Virus है जो कि एक Disease Cause करता है जिसका नाम है Monkey Pox Disease और यह एक Zoonotic Disease है यह एनिमल से Humans के अंदर Transmit हो सकती है कैसे Transmit होती है या तो एनिमल ले किसी ने बाइट कर लिया हो Human को या फिर उसने कोई Scratches डाल दियो हो Human के उपर या फिर उस Person ने उस किसी भी एनिमल का जो Meat है उसको Consume किया हो इसके अलावा इस Monkey Pox Virus के अंदर कुछ Symptoms देखने को मिले जैसे कि जो Person है उसके जो Lymph Nodes है वो बहुत जादा Swell Up हो जाते हैं उसकी Body पे ऐसे बड़े-बड़े से Nodes बन जाते हैं तो वो इस वज़े से होता है क्योंकि आपका जो Lymphatic System होता है तो वहाँ पे आपके अलग अलग जगा पे Nodes present होते हैं वो Nodes क्या करते हैं कि जितना भी आपका Lymph के अंदर Micro Organisms है उनको Filter Out करने का काम करते हैं तो उस वज़े से वो जो Lymph Nodes है वो बहुत जादा Swell Up हो जाते हैं इसके अलावा Lymph Nodes के अंदर बहुत जादा WBCs भी देखने को मिलते हैं और WBCs जो होते हैं वो आपके Body के Soldier Cells होते हैं जो कि आपको अलग अलग Organism से Protect करने में हेल्प करते हैं Next हम बात करते हैं एक Syndrome के बारे में जिसका नाम है Sudden Infant Death Syndrome यह एक ऐसा Syndrome है जिसके अंदर जो छोटे बच्चे हैं जब भी वो सोते हैं तो Ultimately वो उठ नहीं पाते हैं उनकी Death हो जाती है तो यहाँ पे जो Sudden Infant Death Syndrome है उसके Regarding जो Scientists हैं वो यह चेक करने लगे कि यह Sudden Death हो क्यों जाती है तो यहाँ पे Australia के जो Researchers हैं Recently उन्होंने Blood के अंदर एक Bio Marker को Invent किया है उन्होंने क्या देखा कि जो भी ऐसे बच्चे हैं जो जिनकी Death इस Syndrome की वज़े से हो जाती है उनके Blood के अंदर एक Enzyme की कमी हो जाती है और उस Enzyme का नाम है Butryl Coline Steerase Enzyme और इसके अलावा उनकी Body के अंदर जो Protein Content है वो भी कम हो जाता है तो अगर मैं इस Enzyme के बारे में बात करूँ तो यह जो Enzyme है Autonomic Nervous System के अंदर बहुत जादा Role Play करता है इसका मतलब यह है कि आपकी Body की जो भी ऐसी Involuntary Activities है जैसे Breathing Rate को Change करना, Heartbeat करवाना है ना यह सारी की सारी आपकी Involuntary Activities है उन सब चीजों को Regulate करने के लिए यह Enzyme बहुत जादा Important होता है अब क्यूंकि इन बच्चों के अंदर इस Enzyme की कमी हो गई है तो इस वजह से इनकी Sudden Death हो जाती है और Ultimately यह उठ नहीं पाते हैं एक बार सो जाते हैं तो यह Environment को भी Respond नहीं कर पाते हैं Next हम बात करते हैं कि सबसे पहली बार यहाँ पर जो ICMR है उन्होंने Diabetes Type 1 Diabetes के लिए Guidelines को Issue किया है ICMR आपको पता यही है Indian Council of Medical Research जो की हमारे इंडिया की Institutes हैं जो की Medical के उपर Research करते हैं For example जो भी Diseases वगेरा हैं उसके Regarding यहाँ पर Research करते हैं अगर मैं यहाँ पर Type 1 और Type 2 Diabetes के बारे में बात करूं तो सबसे पहली बात Diabetes का मतलब यह होता है कि Blood का जो Glucose Level है That means जो Blood का Sugar Level है वो Increase कर गया है और इसको Regulate करने के लिए एक Hormone होता है जिसका नाम है Insulin तो Insulin क्या काम करता है? Blood का जो Glucose Level है उसको कम करने में Help करता है तो अब Type 1 Diabetes के अंदर यह होता है कि जो Insulin Gene है वो Defective होती है That means जो Insulin बनाने के लिए जो Cells हैं वो यहाँ पर Insulin को बना ही नहीं पा रही है और उस वज़े से Blood का Glucose Level हाई रहता है और इस Person को Diabetes हो जाती है Type 1 Diabetes ठीक है? Type 2 Diabetes के बारे में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो Cells होते हैं Pancreas के अंदर वो Insulin को Produce तो करते हैं लेकिन वो जो Insulin Produce हुआ है वो बहुत Low Quantity का Insulin होता है और उसकी वज़े से जो Blood का Glucose Level होता है वो कम नहीं हो पाता तो Ultimately इस Person के अंदर भी जो Blood का Sugar Level है वो जादा ही रहता है तो आपको Type 1 और Type 2 Diabetes के बारे में पता होना चाहिए Usually जो Type 1 Diabetes होती है वो बचपन से ही होती है क्योंकि उसकी जो Gene है वो Defective है लेकिन जो Type 2 Diabetes है वो Environmental Factor की वज़े से होती है जिस Environment में आप रह रहे हैं या फिर आप बहुत जादा मीठा खा रहे हैं तो उसकी वज़े से आपका जितना भी थोड़ा बहुत Insulin Produce हो रहा है वो अच्छे से काम नहीं कर पाता है Next हम बात करते हैं कि Thailand ने यहाँ पे Marijana की Cultivation को Legalize कर दिया है और उन्होंने लेकिन अभी भी जो Enjoyment Purposes के लिए Marijana को Use किया जाता था यहाँ पे जो गांजा है उसको Use किया जाता था उसको अभी भी उन्होंने बैन रखा है तो अगर मैं Marijana के बारे में बात करूँ तो यह Marijana जो है वो एक Plant से आता है जिसका नाम है Cannabis Plant जो कि भांक के नाम से भी जाना जाता है जैसे कि आपने भांक के पत्ते देखे होंगे है तो इससे Marijana बनता है जो कि जो लोग है अलग-लग Purposes के लिए Use करते हैं लेकिन यह जो Marijana है वो Drugs Industry और Cosmetic Industry के अंदर भी Use होता है यहां पर अलग-अलग दवाईयां बनाने के लिए Use किया जाता है तो यहां पर हमारे इंडिया के अंदर भी अगर मैं बात करूँ तो 1985 का जो Act है इसके अंदर Cannabis की Cultivation करने के लिए यहां पर Punishable है जो भी Cannabis की Cultivation करेगा उसको यहां पर Punishment मिलेगी या तो उसको एक तरह से Penalize किया जाएगा उनको कुछ ना कुछ यहां पर Penalty वगेरा देनी पड़ेगी अगर मैं बात करूँ Drugs and Cosmetic Act 1940 के बारे में तो यहां पर इसके अंदर जो CBD Oil है जो Cannabis से निकलने वाला जो Oil है उसको Manufacture किया जाता है और यह अलग अलग जगाहों पर भी Sell किया जाता है इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो Drugs and Cosmetic Rules जो 1945 वाले हैं उसके अंदर जो भी Cannabis है तो यहां पर Cannabis से आने वाले जो अलग अलग Substances हैं जैसे की भांग हो गया गांजा हो गया चरस हो गया तो इन सब को इन लिस्ट किया है क्यों क्योंकि यह सब चीजे जो है वो आयूरवेदा में जड़ी बूटियां बनाने के लिए यूज करी जाती है तो यहां पे इन परपसिस के लिए इस चीज को यूज किया जाता हैं उनकी West Nile Virus की वज़े से डेथ हो गई है इसके अलावा भी केरला रीजन के अंदर जो वाइरस है वो अलग-अलग सालों में यहां पर देखने को मिला जैसे 2019 में एक 6 साल का जो बच्चा है उसको भी हो गया था इसके अलावा 2006 के अंदर 2011 के अंदर जो West Nile Virus है उसके cases यह एक परसन के अंदर देखने को मिला था जैसे कि आप देख सकते हैं कि 1937 के अंदर यूगांडा के अंदर एक West Nile District है इसके अंदर ही एक परसन में यह जो वाइरस है वो देखने को मिला लेकिन बाद में भी जैसे 1953 हो गया इस वाइरस को एनिमल्स के अंदर भी identify किया गया ज लेकिन उसको ट्रांस्मिट करने के लिए एक वेक्टर की जरूरत है यहाँ पर जो एक वेक्टर है एक मस्किटो है जिसका नाम है क्यूलेक्स मस्किटो तो यह जो क्यूलेक्स मस्किटो होता है वो इस वाइरस को एनिमल्स से हूँमन्स में ट्रांस्मिट करने का काम करते है अगर मैं बात करूँ कि जो West Nile Virus है वो कौन-कौन सी diseases cause करता है तो यहाँ पर एक Japanese Encephalitis है जिसके अंदर जो brain है उसके जो Encephalon है basically वो affected होता है मतलब brain के अंदर यहाँ पर swelling हो जाती है इसके अलावा यह yellow fever भी cause करता है Next हम बात कर लेते हैं malaria के बारे में तो recently एक study में यह पाया गया है कि यहाँ पर malaria के cases को कम करने के लिए artificial light को use किया जा रहा है देखो अगर मैं malaria के बारे में बात करूँ तो यह एक protozoan disease है जिसके अंदर यहाँ पर अलग-लग species होती है जिसका नाम है जैसे plasmodium falciparum हो गया, plasmodium avivax हो गया यह एक mosquito के अंदर चले जाते हैं जिसका नाम है female anophilies mosquito और जिस टाइम पर यह mosquitoes रात में breed करते हैं तो उस टाइम पर यह humans को bite करते हैं और उसी की वज़े से यह जो plasmodium है वो humans में भी आ जाता है और ultimately malaria cause कर देता है तो यहाँ पर scientist ने क्या देखा कि अगर हम artificial light को use करें, that means रात के समय में भी अगर light को जला कर रखें तो उस time पर यह जो mosquitoes है वो breed नहीं कर पाएंगे और ultimately यह humans को bite नहीं कर पाएंगे और उसकी वज़े से जो malaria के cases हैं वो कम हो जाएंगे अगर मैं बात करूँ कि क्या यहाँ पर malaria के लिए कोई vaccine available है तो यहाँ पर जो moscurix brand के नाम से RTS बिक रही है वो basically malaria के लिए ही एक vaccine है vaccine का काम यही होता है कि कोई भी जो micro organism है या तो उसको मार दिया जाता है या फिर उसको weak करके body में डाल दिया जाता है ताकि हमारी जो body है उस micro organism के against जहाँ पर antibodies बना सके next हम बात करते हैं lumpy skin disease के बारे में तो recently हुआ क्या है गुजरात के कुछ district में जो buffaloes and cattle वगेरा है उनके अंदर एक disease हो गई है जिसका नाम है lumpy skin disease इस disease के अंदर यहाँ पर जो cattle है उसकी body के उपर यहाँ पर अलग अलग आपको nodules वगेरा देखने को मिलेंगे अलग अलग जो skin के उपर यहाँ पर lumps जो है वो देखने को मिलेंगे अगर मैं इस disease के बारे में बात करूँ तो यह एक viral disease है जो की pox virus की वज़े से होती है और यह cattle के अंदर चले जाती है जिसकी वज़े से अलग अलग जो symptoms है वो देखने को मिलते हैं इस cattle के अंदर जैसे watery eyes हो जाती है watery nose हो जाती है इसके अलावा भी इसकी skin के उपर lumps बन जाते हैं लेकिन हमारे इंडिया के अंदर इसके लिए वैक्सिन भी अविलेबल है जो की livestock health and disease control program of इंडिया के अंदर included है that means सारी जो cattle वगेरा है उनको इसकी vaccine provide करी जा सकती है ताकि इनको ये disease ना हो वैसे सबसे पहली बार ये जो disease है वो 1929 में Zambia वाले region के अंदर देखने को मिले थी ये भी चीज आपको पता होनी चाहिए next हम बात कर लेते हैं bubonic plague के बारे में जिसको black death के नाम से भी जाना जाता है तो अगर मैं इस black death के बारे में बात करूँ तो ये एक bacteria species की वज़े से होती है जिसका नाम है yersinia pestis तो ये जो bacteria होता है वो अलग-अलग animals के अंदर चला जाता है जैसे rodents, mice वगएरा के अंदर चला जाता है और ultimately mice से ये transmit हो जाता ही humans के अंदर that means ये एक zoonotic disease है zoonotic का मतलब यहाँ पर यही होता है कि animals ये humans में transmit हो सकती है और जैसे ही ये humans में आती है तो अलग-अलग symptoms देखने को मिलते हैं तो यहाँ पर जिस भी person को ये disease हो जाती है तो उसको अलग-अलग symptoms देखने को मिलते हैं जैसे coughing वगएरा होती है इनके भी lymph nodes जो है वो swollen up हो जाते हैं इसके अलावा इनके जो body के organs है वो थोड़े काले पढ़ने लग जाते हैं और ultimately इनकी death हो जाती है जिसको हम black death के नाम से भी जानते हैं Otherwise भी ये जो disease है वो 14th century के अंदर यहाँ पर अलग-अलग regions में देखने को मिली जैसे Europe के अंदर हो गया, Africa के अंदर हो गया, Western Asia के अंदर यह जो disease है बहुत जादा देखने को मिली थी और उस time पर लोगों की बहुत जादा death हुई थी bubonic plague की वज़े से Next हम बात कर लेते हैं vaccine-derived polio virus के बारे में जिसके यहाँ पर जो कुछ strains है वो एक कौलकता के अंदर sewage samples के अंदर देखने को मिले हैं अगर मैं बात करूँ polio virus के बारे में तो यह एक ऐसा virus है जो की poliomyelitis की वज़े से होता है और यहाँ पर इसके अलग-अलग strains होते हैं जैसे P1 हो गया P2 हो गया P3 हो गया लेकिन 1999 के अंदर जो P2 के strains है वो eradicate हो चुके थे यहाँ पर पूरे world के अंदर कोई भी virus का जो P2 strain है वो नहीं रहा था लेकिन हमारे इंडिया के अंदर 2014 में जो P1 और P3 के strains है वो भी eradicate हो चुके थे तो इस वज़े से जो भी strains देखने को मिल रहे हैं तो एक तरह से वो एक खत्रे की बात है क्योंकि हमारे इंडिया में से अलरड़ी यह जो strains है वो eradicate हो चुके हैं तो अगर मैं पोलियो वाइरस के बारे में बात करूं तो यह जो वाइरस है वो हुमन के लिम्स के अंदर जाकर रहने लग जाता है जैसे लोर लिम्स के अंदर लोर लिम्स का मतलब है यहां पर लेक्स वगेरा के अंदर जाकर रहने लग जाता है और अल्टिमेटली वहां पे नियूरॉ है वो signal को carry नहीं कर पाते और यहां पर legs की paralysis हो जाती है अब इस polio virus को eradicate करने के लिए अलग लग vaccines दी जा रही थी जैसे कि oral polio vaccine हो गया then is injectable polio vaccine हो गया है न यह दी जा रही थी इसके अंदर vaccine दी जा रही थी vaccine का मतलब है ऐसा microbe जो कि या तो kill करके डाला है या फिर उसको weak करके डाला है ताकि हमारी body उसके against antibody बना सके तो यहाँ पर जो भी vaccine दी गई है अब वो body में antibody बनाने की वज़ाए यहाँ पर grow करने लग गया है तो इस वज़े से यह बहुत जादा खतरे की बात है next हम बात करते हैं respiratory sensation virus के बारे में तो यहाँ पर यह जो virus है जादा तर यह बच्चों में देखने को मिल रहा है और ultimately इन बच्चों के जो respiratory system है जो सांस लेने का जो system है उनको affect करता है lungs को affect करता है और उसकी वज़े से इनको बहुत जादा coughing होती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2 साल से लेके जादा तर 6 साल के बच्चों को यह effect कर रहा है और उसके against ना तो कोई vaccine है और ना ही कोई antibiotics अविलेबल है लेकिन इसको एक तरह से prevent करने के लिए अलग अलग तरीके अपनाई जा सकते हैं जैसे कि यह जो virus है बहुत जादा contagious है contagious का मतलब एक जगा से दूसरी जगा फैल सकता है तो इसलिए hand wash करना है properly आसपास की जो चीज़ें हैं उनको sanitize करके रखना है और जब भी coughing और sneezing वगएरा हो तो हमेशा हाथ रखके या फिर कोई tissue वगएरा रखके ही करना चाहिए ताकि जो droplets हैं वो हवा में ना आएं और ultimately यह किसी और को ना फैले next हम बात कर लेते हैं endosulfon के बारे में जो कि basically as an insecticide use हो रहा था crops के लिए that means यहाँ पे जो भी crops वगएरा है जो भी grains वगएरा है उनके अंदर जितने भी insects यहाँ पे crops को खराब कर रहे हैं तो उनको मारने के लिए endosulfon को use किया जाता था लेकिन यहाँ पे यह देखा गया कि यह जो endosulfon है वो ultimately humans के अंदर आ जाता है humans के body के अंदर चला जाता है और यह बहुत जादा neurotoxic होता है that means यह nervous system को जाकर effect करता है और हमारे nervous system का क्या काम होता है signals को carry करने का that means stimulus को लेने का जैसे मैं कोई चीज देख रही हूँ या मैं कोई चीज सुन रही हूँ तो उसको सुनने का या फिर देखने का जो काम है वो हमारी जो neurons होती है हमारे brain तक message लेकर जाती है और ultimately वो जो message है दुबारा से हमारी eyes के अंदर आता है ताकि हमें पता लग सके कि हमने कौन सी चीज को देखा है तो that means अगर ये हमारे nervous system को affect करेगा तो एक तरहा से ये जो person है वो किसी भी environment चीजों को respond नहीं कर पाएगा इसके अलावा इस endosulfon को अलग-अलग conventions के अंदर भी include किया गया है ताकि इसको ban किया जा सके इवन हमारे जो supreme court है उन्होंने भी 2015 के अंदर यहाँ पर judgment सी थी और ये बोला था कि आप इस endosulfon की production को करना बंद कर दीजिए और इसको एक तरहा से ban करने के लिए ये supreme court के कुछ steps थे 2011 के अंदर भी supreme court ने ये बोला था कि आप इसको धीरे-धीरे कम कीजिए तो आपको पता होना चाहिए कि जो endosulfon है ये एक insecticide है जो की बहुत जादा neurotoxic है next हम बात कर लेते हैं shigellosis के बारे में तो recently केरिला वाले region के अंदर यहाँ पर shigella का outbreak देखने को मिला है that means shigella जो है वो एक bacteria है वो अलग-अलग persons को हो रही है अब shigella bacteria जो है वो human की intestine में जाकर रहने लग जाता है और ultimately इनके digestion को खराब कर देता है तो इस person को बहुत जादा एक तरह से diarrhea हो जाता है lose motion लग जाती है और इसकी body में से बहुत जादा पानी और ions का loss हो जाता है आपने ध्यान देना है कि shigella के लिए अभी तक कोई भी vaccine वगेरा अवेलेबल नहीं है तो that means अगर यहाँ पे कोई भी loss हुआ है body का तो उसके लिए यहाँ पे एक solution दिया जाता है जिसका नाम है oral rehydration solution जिसको हम ORS के नाम से भी जानते हैं यहाँ पे जितना भी body में अलग अलग पानी और ions का loss हुआ है उसको दुबारा से recover किया जा सके next हम बात कर लेते हैं hypertension के बारे में तो recently एक project है जिसका नाम है India Hypertension Control Initiative तो इस project के अंदर यह देखा गया कि हमारी country में जो hypertension के that means high BP के जो patient है जो की 2.1 million patient है उसमें से भी जो 23% लोग है उनके अंदर uncontrolled BP की problem है that means एक बार अगर BP बढ़ जाए तो वो control नहीं होता है तो यहाँ पे अगर मैं high BP की बारे में बात करूँ जिसको hypertension के नाम से भी जानते हैं तो इसमें होता क्या है कि जो heart है वो बहुत तेजी से pump करने लग जाता है और ultimately जो blood vessels होती है उनके उपर जो blood का एक तरह से pressure होता है वो बहुत जादा increase कर जाता है तो इसकी वज़े से इस person को high BP हो जाता है ऐसे जो normal BP है वो कितना होना चाहिए 120 is to 80 mmHg that means जिस time पे जो heart है वो rest कर रहा है उस time पे blood flow जो है वो 80 mmHg होना चाहिए और जिस time पे जो ventricles contract कर रही है उस time पे जो blood का flow है वो 120 mmHg होना चाहिए लेकिन एक high BP वाले patient के अंदर ये जो blood pressure है वो 140 is to 90 mmHg हो जाता है next हम बात कर लेते हैं कि recently USA के अंदर 12 ऐसे patients थे जिनको rectal cancer था और उनके cancer को यहाँ पे immunotherapy से ठीक किया गया है तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे सबसे पहली बात rectal cancer होता क्या है तो large intestine का एक part होता है जिसको हम rectum कहते हैं तीक है और जो rectum है उसके अंदर temporary जो feces है जो की excreta वगयरा है वो store होता है और ultimately anus के through जो excreta है वो excreta out हो जाता है तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे cancer के बारे में तो cancer के अंदर जो cells है वो uncontrolled way से grow होने लग जाती है बहुत जादा grow करती है multiply करने लग जाती है और ultimately इस condition को हम cancer कह देते हैं तो cancer के लिए यहाँ पे अलग लग therapies वगयरा available थी जैसे chemotherapy, physiotherapy तो यहाँ पे recently USA के New York के अंदर एक center है उस center के अंदर एक trial हुआ और यहाँ पे 12 patients का जो rectal cancer है उसको immunotherapy से ठीक किया गया अब immunotherapy का मतलब क्या है यहाँ और कैसे इसको ठीक गया इसके बारे में एक बार देख लेते हैं तो इस trial के अंदर इन्होंने scientist ने क्या किया कि 6 महिनों के लिए हर एक 3 हफ़ते बाद इनको monoclonal antibodies दी जो की दोस्तारली map के नाम से जानी जा रही है तो जब इन person को दोस्तारली map दी तो यहाँ पर यह जो person है वो बिल्कुल ठीक हो गए तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं monoclonal antibodies के बारे में monoclonal antibodies का मतलब यह होता है कि सबसे पहली बात antibodies का मतलब यह होता है कि जब भी कोई antigen आपकी body में enter करता है तो उस antigen को kill करने के लिए आपकी body जो है वो antibodies बनाती है तो monoclonal antibodies का मतलब यह है कि उस antigen के सिरफ एक site को ही वो recognize करती है और सिरफ वहीं जाकर यह antibodies लगेंगी और ultimately यह जो antigen है वो kill हो जाएगा that means specific epitope के उपर जाकर यह antibodies लगती है तो ऐसी type of antibodies को हम monoclonal antibodies कह देते हैं ultimately यह जो therapy है immunotherapy है वो PD-1 based है that means देखो यहाँ पर यह जो T cell है न उसके उपर यहाँ पर PD-1 receptor लगा होता है जो की tumor cell that means जो cancer cell है वो PD-L1 के साथ जाकर जुड जाता है और जब यह इसके साथ जाकर जुड जाता है तो जो हमारी T cells होती है that means यह WBCs की एक type है जो की आगे जाके cancer cell को kill करती है तो ultimately यह इस cancer cell को kill नहीं कर पाएगी तो यहाँ पर जो दोस्तारली मैब बनाई है वो इस PD-1 receptor के लिए बनाई है या फिर यहाँ पर PD-L1 receptor के लिए बनाई है ताकि यह जो monoclonal antibodies है वो इसके साथ जाकर लग जाएं और जो T-cells हैं वो ultimately इस cancer cell को kill कर दें तो इस तरीके से इनका जो rectal cancer है उसको एक तरहां से cure किया गया है तो यह बहुत ही बड़ी एक तरहां से study है तो आपने इसके बारे में ध्यान रखना है तो I hope आपको इस lecture के अंदर जितनी भी diseases वगरा हैं उनके बारे में समझ में आया होगा तो next class के अंदर हम May and June के जो बच्चे हुए current affairs हैं वो cover करेंगे Thank you so much and have a nice day